ननद की ट्रेनिंग। ये कटोरी तो तुमने ठीक से धोई भी नहीं है रेणु, देखो साबुन लगा है पूरा। ऐसे काम करोगी तो सासू माँ से शिकायत कर दूंगी। नहीं नहीं भाभी, मम्मी मेरी खटिया खड़ी कर देंगी, उनको मत बताना, मैं वापस धो देती हूँ ना। बस अभी ऑनलाइन इंग्लिश क्लास करके आती हूँ। इंग्लिश सीख के क्या रानी विक्टोरिया बन जाओगी? अरे बर्तन धो लो और इतने अच्छे से धोकर लाओ कि चेहरा दिखने लगे कटोरी में। गुप्ता फैमिली में सास ने बहू को कहा है कि ननद रेणु को घर के सारे काम की ट्रेनिंग दे दे, ताकि ससुराल में जाकर रेणु घर की नाक ना कटवाए।
क्यों बहू, रेणु की ट्रेनिंग कैसी चल रही है?
एक काम भी ठीक से नहीं करती है, हर काम दोबारा करवाना पड़ता है।
ठीक है ठीक है, सीख जाएगी। अभी तो एक साल है उसकी शादी होने में।
माँ जी, मैं तो कहती हूँ उससे थोड़े और काम करवाने चाहिए, ज्यादा प्रैक्टिस होगी तो ज्यादा सीखेगी।
और भी तो काम होते हैं उसके, सिर्फ घर का काम थोड़ी ना करवाना सीखना है। <laughs>
ठीक है माँ जी, मान लेती हूँ आपकी बात, लेकिन जब ससुराल में रेणु काम बिगाड़ेगी तो मुझे कोई नहीं बोलेगा। बेटी तो आपकी है, सब यही कहेंगे कि माँ ने कुछ नहीं सिखाया।
हम्म, बात तो तू ठीक कह रही है। ठीक है, करवा ले ज्यादा काम।
बहू की चाल थी कि ट्रेनिंग के नाम पर रेणु सारा काम करने लगे और बहू मौज उड़ाए, टीवी देखे और आराम करे। माँ, मैं ना घूमने जा रही हूँ, मेरे दोस्त का बर्थडे है, शाम तक आऊंगी, लेट हो गई तो फोन कर दूंगी, बाय। अरे अरे, कहाँ जा रही हो? घर का काम पड़ा है, बर्तन सफाई। मैं तो सब कर चुकी हूँ, किचन देख के आओ भाभी। अच्छा, मुझे तो पता ही नहीं था। हाँ, आजकल आप किचन में जा कहाँ रहे हो, मैं ही सारे काम कर देती हूँ। अरे बस, इतना सा काम करके घमंड मत करो, ससुराल में इसका डबल काम करना पड़ेगा।
हाँ रेणु, बहू का तो धर्म ही होता है ससुराल वालों की सेवा करना।
अरे ये तो मायका है ना मेरा, वहां कर लिया करूंगी काम।
ठीक है ठीक है, जा, माथा ही खराब कर दिया।
देख लो सासू माँ, माथा तो आपका खराब होगा जब इसके ससुराल वाले आपको फोन करके बताएंगे कि आपकी बेटी को कुछ करना ही नहीं आता।
बात तो ठीक है तेरी।
तो रेणु, बर्थडे से याद आया, आज तुम केक बनाना सीख लो। ससुराल में केक बनाओगी तो सास ससुर पे बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा।
हाँ, लेकिन तूने तो कभी हमें केक बना के नहीं खिलाया। हम पर भी तो थोड़ा अच्छा इम्प्रेशन बना दे बहू।
अरे लेकिन अभी तो रेणु की क्लास चल रही है ना। हाँ भी ना सासू माँ। चल रेणु, केक बनाते हैं। रेणु उदास हो जाती है और किचन में जाके YouTube से देखकर केक बनाती है। अब रोज ही कोई ऐसा काम निकाल दिया जाता जिसकी वजह से रेणु दिन भर बिजी रहती, ना दोस्तों के लिए कोई वक्त निकाल पाती और ना खुद के लिए, और ना ही अपनी इंग्लिश क्लास जारी रख पाती। वो दिन भी आ गया जब रेणु को देखने लड़के वाले आए।
अरे वाह, पोहे तो बहुत अच्छे बने हैं, कहाँ से मंगवाए?
रेणु ने ही बनाए हैं।
हाँ, पर सिखाए तो मैंने है ना सासू माँ।
वाह वाह, लड़का हमारा अमेरिका में नौकरी करता है, लड़की वहां की आदत तो पकड़ लेगी ना।
हाँ हाँ, सब कर लेगी रेणु।
हाँ, और लड़की को अच्छा अच्छा खाना बना के भी खिलाएगी।
लेकिन आ, मैंने तो मेड लगा रखी है वहां पर।
अरे रेणु रहेगी तो मेड की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, सब कर देगी।
अब मेरा मतलब सिर्फ खाना बनाने से क्या होगा? मेरे काम में हाथ बंटवा ले, मेरी तो यही प्रायोरिटी है।
घर का काम भी तो जरूरी होता है।
घर का काम भी जरूरी होता है, पर सिर्फ घर का काम जरूरी नहीं होता।
हाँ हाँ, सब कर लेती है रेणु। ऑनलाइन बिल भर देती है, बाजार से सामान ले आती है, अभी तो स्कूटी भी चलाने लगी है।
और हमने उसको केक बनाना भी सिखाया है, पास्ता भी बना लेती है, पिज्जा भी बनाना सिखा दूंगी। और बर्तन तो ऐसे मांजती है कि आप चेहरा देख लो उसमें। <laughs> और ये सब मैंने ही तो सिखाया है उसे।
अरे ये सारे काम तो मैं भी कर लेता हूँ।
लड़का होकर ये सब काम कर लेते हो?
जी, काम करने में क्या लड़का और क्या लड़की।
अरे लेकिन आप डोसा और जलेबी थोड़ी ना बना पाते होगे, ये तो मैंने सिखा दिया है इसे।
आपकी हर बात घूम फिर के खाने पे ही क्यों आ जाती है?
अरे अरे, देखो ये ना वहां जाके अमेरिका में एक ढाबा भी तो खोल सकती है।
लेकिन उसके लिए कम से कम इंग्लिश तो आनी चाहिए ना। कम्युनिकेशन भी जरूरी है। आपने ये सब क्यों नहीं सिखाया उसे?
I can communicate in English, there is no issue. I can also help you in your business if you teach me the basics.
अंग्रेजी तो आती है। सॉरी, मुझे लगा था आप सिर्फ खाना बनाना ही जानती हैं और बोल नहीं रही थी तो।
इस घर में मुझे पिछले एक साल में किचन के काम ही सिखाए गए, पर मैं सब सीखती रही। फ्रेंच भी आती है मुझे और थोड़ी बहुत स्पेनिश भाषा भी। इंग्लिश फिल्म्स भी देखती हूँ और गाने भी सुनती हूँ। बट आई डोंट थिंक ये सब किसी पार्टनर को चूज करने के पैरामीटर्स होने चाहिए।
अब ये मैंने नहीं सिखाया है। मुझे रेणु पसंद है, इतना बेबाक, ईमानदार और साफ। रेणु, क्या मैं तुमको पसंद हूँ?
हाँ, अच्छा लगा कि तुम मुझे सिर्फ किचन में नहीं रखोगे। मैं चाय बनाकर लाती हूँ।
अब मैं भी बना सकता हूँ, साथ में बनाते हैं, बात भी हो जाएगी।
रेणु और उसको देखने आए लड़के अशोक ने साथ में चाय बनाई। भाभी को बहुत शर्मिंदगी हुई और बाकी सारे लोगों को रेणु और अशोक पर बहुत नाज हुआ।